हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। 2025 में जितने भी छात्र board exam देने वाले हैं, उन सभी के लिए हिंदी का वायरल पेपर लाए हैं। ये आपको पेपर 2025 के बोर्ड के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा। आपको बता दें कि आज आप सभी को हिंदी का वायरल पेपर कराएँगे। इसी प्रकार से आप सभी को इस चैनल पे विज्ञान, गणित, अंग्रेजी, कला, यानी जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं, सभी सब्जेक्ट को 2025 का वायरल पेपर आप सभी को कराया जा रहा है। तो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कोई भी वीडियो हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए आपका समय न गंवाते हुए सीधे आपको प्रश्न पत्र दिखाते हैं और प्रश्न पत्र को हल करके आप सभी को बताते हैं। और ये प्रश्न अदम रियल प्रश्न है, ठीक है, आपका रियल प्रश्न एकदम एक प्रकार का वायरल प्रश्न है। तो आप वीडियो को एक सेकेंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। देखिए जब आपको पेपर मिलेगा तो यहाँ सबसे पहले आपको अनुक्रमांक लिखना रहता है और यहाँ पे अपना नाम लिखना रहता है। ये कोड है आपका, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका समय रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा प्रश्न पत्र को हल करने के लिए। टोटल आपका सत्तर नंबर का पूर्णांक रहता है। यहाँ पे कुछ इसके नोट दिए गए हैं और कुछ निर्देश दिए गए। इस निर्देश को आप पहले से समझ लीजिएगा और यही निर्देश आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। जो यहाँ पे निर्देश है यही निर्देश आपको देखने के लिए मिलने वाला है। देखिए नोट में क्या है कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट रहता है आपको ये प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय मिलता है। इसके साथ में आप कुछ निर्देश दिए गए हैं। आपको देखिए निर्देश बार बार बताते रहते हैं, आप निर्देश को एक बार ध्यान से देख जरूर लिया कीजिए। देखिए मेन मेन जो इम्पोर्टेंट निर्देश उसको आप देख लीजिए। सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य है। अब देखिए ये प्रश्न जो होगा, प्रश्न पत्र जो होगा दो खंडों में बटा होगा, खंड अ और खंड ब में। यहाँ पे खंड अ जो होता है उसमें आपके बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहता है, जिसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहता है। ओ एम आर सीट भरते समय आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से भरना रहता है। ओ एम आर सीट जो भरेंगे नीला पेन से या काला बाल पॉइंट से आपको भरना रहता है। आप भरते समय यह भी ध्यान देना है कि एक बार ओ एम आर सीट भर देंगे तो ओ एम आर सीट पर आपको किसी प्रकार का काटना नहीं है, न इस पर इरेजर न वाइटनर, इन सब का प्रयोग कदापि नहीं करना रहता है। देखिए अगला पॉइंट में यही दिया है आपको, ओ एम आर सीट आप एक बार भर देंगे तो उसे नहीं काटना है, न इरेजर न वाइटनर का प्रयोग कदापि आपको करना नहीं रहता है। इसलिए निर्देश को बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ा जाता है और समझ लिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगला है प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित रहेंगे, यानी कौन सा प्रश्न कितने नंबर का रहता है ये आपके प्रश्न के सामने लिखा रहेगा। खंड ब जो रहेगा उसमें पचास अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहते हैं, यानी कि आप उत्तर पुस्तिका पर उसका आंसर लिखना रहेगा। इसके साथ में खंड ब के सभी प्रश्नों के उत्तर एक साथ ही हल करना रहता है और ये आपको कुछ निर्देश, इसको आप पढ़ लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए आपको सीधे प्रश्न आपको बताते हैं।
देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड अ, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। सभी प्रश्नों को आप देखिए, सभी प्रश्नों को एक जगह नोट करके सभी प्रश्नों को एकदम याद कर लीजिए। देखिए पहला प्रश्न क्या है, रक्षाबंधन नाटक के नाटककार हैं। अब बताइए आप इतना दिन से हिंदी पढ़ रहे हैं, हिंदी में रक्षाबंधन आपको मिलेगा? नहीं मिलेगा। वहाँ पे आप जब डीपली एकदम पढ़ेंगे तब जाकर रक्षाबंधन मिलेगा कि रक्षाबंधन किसके द्वारा लिखा गया है, ठीक है। इसलिए इन प्रश्नों को बहुत ज़्यादा ध्यान से देखिए। ऑप्शन है उपेंद्र नाथ अश्क के द्वारा लिखा गया है, हरिकृष्ण प्रेमी के द्वारा, राम कुमार वर्मा के द्वारा या तो चतुरसेन शास्त्री के द्वारा लिखा गया है। तो आप याद रखिएगा रक्षाबंधन जो है हरिकृष्ण प्रेमी के द्वारा लिखा गया एक नाटक है, ठीक है। तो रक्षाबंधन किसके द्वारा लिखा गया है? हरिकृष्ण के द्वारा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, कौन सा है? संस्कृति के चार अध्याय है, साहित्य और कला है, अनंत प्रकाश है या इंद्रजाल है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि रामधारी सिंह दिनकर द्वारा रचित कौन सा है? संस्कृत के चार धाम जो है रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखा गया है, ठीक है। जितने प्रश्न हैं एकदम एक प्रकार के वायरल प्रश्न है, सभी प्रश्नों को एकदम तैयार कर लीजिए, ठीक है। अगला देखिए, राग दरबारी रचना के उपन्यासकार है, यानी कि कौन है? कमलेश्वर है, इसके अलावा श्री लाल शुक्ल हैं, अज्ञेय हैं या नरेश मेहता हैं। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि राग दरबारी रचनाकार के उपन्यासकार कौन है? श्री लाल शुक्ल जी हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिए कि शुक्ल युग के अन्य नाम कौन से, यानी शुक्ल को अन्य नाम से जाना जाता है, जैसे कहने प्रसाद युग के नाम से जाना जाता है उसे, या प्रेमचंद्र युग के नाम से, या छायावादी युग के नाम से, या इनमें से सभी के। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो शुक्ल युग होता है आपका प्रेमचंद्र युग के नाम से भी जाना जाता है, प्रसाद युग भी कहा जाता है, छायावाद युग भी कहा जाता है। तो शुक्ल युग के इतने तीनों नाम है। तो यहाँ पे सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप, अगला प्रश्न आपका क्या है कि विष्णु प्रभाकर किस युग के कहानीकारक हैं, ठीक है। आपको बताना है कि जो विष्णु प्रभाकर जी हैं किस युग के हैं, भारतेंदु युग, छायावादी युग, द्विवेदी युग, इनमें से किसी के नहीं। तो देखिए जो विष्णु प्रभाकर जी हैं न तो भारतेंदु युग के हैं, न तो छायावादी युग के हैं, न तो द्विवेदी युग के हैं। इसका मतलब इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न देखिए क्या है कि भाव विलास के रचनाकार है ना, तो भाव विलास के रचनाकार किसे माना जाता है? ऑप्शन है केशवदास को, देव को, पद्माकर को या मती राम को। तो भाव विलास के जो रचनाकार है देव साहब जी हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले प्रश्नों को देखिए, जितने प्रश्न हैं सभी प्रश्नों को आप एक बार ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों को याद जरूर कीजिए।
प्रयोगवादी काव्य की विशेषता है, यानी प्रयोगवादी काव्य जो है इसकी विशेषता क्या है? चित्रमयी कल्पना की प्रधानता है, रूढ़ियों के प्रति विद्रोह है, प्राकृतिक वर्णन है या आश्रयदाताओं की प्रशंसा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जो प्रयोगवादी काव्य की जो विशेषता माना जाता है वह रूढ़ियों के प्रति विद्रोह है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आठवां नंबर का देखिए, काव्य की प्रवृत्ति एवं रचना शैली के आधार पर रीतिकाल की कितनी धाराएं स्वीकार की गई है? ठीक है, कितनी धाराओं को स्वीकार किया गया है? ऑप्शन है एक, पाँच, तीन, छः। तो यहाँ सही जवाब क्या होगा? तीन। तो काव्य की प्रवृत्ति एवं रचना शैली के आधार पर रीतिकाल की जो तीन धाराओं को स्वीकार किया गया था, यहाँ पर इसका सही जवाब तीन हो जाएगा। नौवां देखिए, जौहर काव्य के रचनाकार है, यानी कि जो जौहर है किसके द्वारा लिखा गया है? श्याम नारायण पांडे, राम नरेश त्रिपाठी, सुमित्रानंद पंत या धर्मवीर भारती। तो देखिए जौहर जो लिखा गया है सुमित्रानंद पंत के द्वारा लिखा गया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि जौहर जो है सुमित्रानंद पंत द्वारा लिखा गया है। ठीक है, अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका कि चिदम्बरा के रचनाकार कौन है, यानी कि जो चिदम्बरा है इसके रचनाकार कौन है? ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा लिखा गया है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा लिखा गया है, या सुमित्रानंद पंत या महादेवी वर्मा। तो किसके द्वारा ये लिखा गया है? तो ये जो चिदम्बरा है जो है सुमित्रानंद पंत के द्वारा लिखा गया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए प्रिय छात्रों, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ पे जौहर जो है ना इन सुमित्रानंद पंत के द्वारा नहीं लिखा गया है, चिदम्बरा जो है सुमित्रानंद पंत के द्वारा लिखा गया है। ये जो है जौहर जो है श्याम नारायण पांडे द्वारा लिखा गया है, तो इसका सही जवाब एक करिएगा ना, ये नहीं ऑप्शन होगा, इसको काट दीजिएगा। यहाँ जौहर किसके द्वारा लिखा गया है? श्याम नारायण पांडे के द्वारा लिखा गया है। जबकि चिदम्बरा किसके द्वारा लिखा गया है? सुमित्रानंद पंत के द्वारा लिखा गया है। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, इसको आप सुधार लीजिएगा। अगला देखिए यहाँ पे ग्यारह नंबर का, पुनी पुनी मुनि उकसही अकुलाही, देखी दशा हर गन मुस्काही। उपयुक्त पंक्ति में प्रयुक्त रस आपको बताना है कि इसमें कौन सा रस है। देखिए पुनी पुनी मुनि उकसही अकुलाही, देखी दशा हर गन मुस्काही। देखिए मुस्काही क्या होता है? मुस्कुराना होता है, मुस्कु, मुस्कुराना। अब बताइए मुस्कुराएंगे कब? मुस्कुराना, मुस्कुराएंगे कब? वीर रस में या हास्य में, करुण रस में या वात्सल्य में? तो देखिए जब हास्य रस होता है तो उसी समय आप मुस्कुराएंगे। तो ये आप ट्रिक है समझ लीजिए, इसको पकड़ के आप शब्द को पकड़ के मुस्काही से मुस्कुराना से याद रख सकते हैं कि ये कौन सा रस हो जाएगा, हास्य रस हो जाएगा। तो कुछ चीज़ों को आप शब्दों को पकड़ के भी उसका आंसर निकाल सकते हैं। देखिए वीर रस तो होगा नहीं, करुण तो होगा नहीं, वात्सल्य भी नहीं होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका हास्य रस हो जाएगा।
अगला देखिए यहाँ पे, आहुति सिर गिर पड़ी चिता पर, चमक उठी ज्वाला सी, उपयुक्त में कौन सा अलंकार है? देखिए आहुति सी गिर पड़ी चिता पर, चमक उठी ज्वाला सी, इसमें तो आप सभी को एकदम याद होगा कौन सा अलंकार होता है, उपमा अलंकार होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या है आपका कि दोहा छंद का ठीक उल्टा छंद कौन सा होता है? दोहा का उल्टा आप सभी को पता है, दोहा का उल्टा क्या होता है? दोहा का उल्टा छंद होता है, सॉरी दोस्तों, दोहा का उल्टा क्या होता है? सोरठा होता है। क्या होता है? सोरठा। तो देखिए ऑप्शन दिया है आप चौपाई, रोला, सोरठा, भैरवी। तो दोहा का उल्टा आपको पता है कि दोहा और सोरठा ही पढ़ना है, तो दोहा का उल्टा क्या होता है? सोरठा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि दोहा का उल्टा क्या होता है? सोरठा होता है। अगला प्रश्न देखिए, अनुरूप शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग बताना है। देखिए उपसर्ग का मतलब होता है कि कोई शब्द होता है उसके प्रारंभ में कोई अक्षर या कोई शब्द जो जुड़ा रहता है वही उपसर्ग कहलाता है। अब देखिए अनुरूप में क्या जुड़ा है आपका? अनु प्लस रूप, क्या जुड़ा है आपका? अनु जुड़ा है ना, यहाँ पर उपसर्ग क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा अनु। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, राम कृष्ण में कौन सा समास है? अब बताइए कि राम कृष्ण में कौन सा समास है, आप इसको तो बता सकते हैं ना कि कौन सा समास है। देखिए राम और कृष्ण, यहाँ पे क्या हो जाएगा? राम और कृष्ण। जब इस तरह हलंत का चिन्ह होता है तो वहाँ पे हमेशा कौन सा समास होता है? तो द्वंद्व समास होता है। इसको कई बार आपको ट्रिक द्वारा बताए हैं, द्वंद्व समास को पहचानने का ट्रिक बताया गया है। जब इस तरह जैसे माता पिता, इस तरह लिखा रहेगा माता, इस तरह हलंत करके पिता, इसमें पूछेगा कौन सा समास है तो क्या बताएंगे आप? माता पिता में आपका क्या है? द्वंद्व समास है। समझ में आ गया ना? तो जब इस प्रकार से हलंत वाला आ जाएगा तो वहाँ पे हमेशा द्वंद्व समास ही होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है सोलह नंबर का, कि वायु समीर बयार पर्यायवाची है, यानी कि वायु किसका है? समीर बयार। देखिए सूर्य का है, तारों का है, हवा का है या बादल का। देखिए यहाँ पे वायु किसका होता है? यस, देखिए समीर माने भी हवा होता है, वायु माने भी हवा होता है और बयार माने भी हवा होता है। तो यहाँ किसका पर्यायवाची है? तो हवा का पर्यायवाची शब्द है। इसका सही जवाब आपका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, तस्मे शब्द में विभक्ति और वचन आपको बताना है कि इसमें जो तस्मे इस तरह लिखा है इसमें विभक्ति और वचन कौन सा होता है। ठीक है, तो आप विभक्ति और वचन जरूर याद रखिएगा, आपके पेपर में बहुत पूछते हैं, हर साल ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है। ठीक है, देखिए तस्मे जो होता है इसमें चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो तस्मे होता है उसमें चतुर्थी विभक्ति और एक वचन होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए आप, कि संदेहपूर्ण कथन को कहते हैं, जो संदेह होता है, मतलब नाम से ही देखिए पकड़ सकते हैं आप। कथन क्या कहते हैं, जिसमें संदेह होता है तो संदेहात्मक क्या हो जाएगा, वाक्य हो जाएगा। इसमें आपको ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे जिसमें संदेह होता है, जिस कथन में आपका संदेह होता है उस वाक्य को क्या कहते हैं, संदेहात्मक वाक्य कहते हैं। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, मैं पत्र लिखूंगा वाक्य क्या कर्मवाच्य में परिवर्तित वाक्य है। मैं पत्र लिखूंगा, अब देखिए ऑप्शन है, मेरे द्वारा पत्र लिखा जाएगा, मुझे पत्र लिखना है, या इसके मैं पत्र लिख रहा हूँ, मुझे पत्र लिखना था। तो देखिए जब कर्मवाच्य में आपका जैसे एक्टिव पैसिव पढ़ते हैं ना इंग्लिश में, वही होता है कि आपको कर्ता को क्या बना देना, आ, कर्ता को यदि कर्म के रूप में बना देंगे तो क्या हो जाएगा, कर्मवाच्य। जैसे देखिए मेरे द्वारा पत्र लिखा जाएगा, यहाँ पे क्या सही जवाब हो जाएगा, तो मैं पत्र लिखूंगा और मेरे द्वारा पत्र लिखा जाएगा, तो यहाँ पे आपका कर्मवाच्य बन गया, यानी कि मैं का क्या बन जाएगा, मेरे। अब मेरे द्वारा पत्र लिखा जाएगा, क्या हो जाएगा आपका, कर्मवाच्य हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, स्थानवाचक क्रिया विशेषता है, यानी जो स्थान को दिखाता है उसी के बारे में आपको बताना है कि स्थानवाचक क्रिया क्या है। देखिए प्रतिदिन स्थान को दिखा रहा है, नहीं, बहुत नहीं, स्वयं नहीं। जबकि आसपास जो होता है, आप बोलते हैं ना मेरे आसपास, ऐसे बोलते हैं आप लोग, तो जो आसपास शब्द बोला जाता है वो स्थान को दिखा रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वाला सही जवाब होगा। स्थानवाचक क्रिया विशेषण क्या है, आसपास जो शब्द होता है वह स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। ठीक है, चलिए और सभी प्रश्नों को आपको बताते हैं। देखिए आपके सामने खंडबा है जो वर्णात्मक प्रश्न, इन सभी प्रश्नों को आपको देखिए बताते हैं कि गद्यांश पर आधारित कैसे प्रश्न पूछा जाता है, इसे प्रश्न कैसे बनता है और साथ में किन गद्यांशों को आपको तैयार करना है। देखिए छः छः नंबर का ये प्रश्न रहता है। यहाँ पे आपको गद्यांश दो गद्यांश देगा और उसी गद्यांश में से उसका संदर्भ लिखना रहेगा, रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहता है। ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए आपके सामने एक गद्यांश है, यहाँ से लेके इस गद्यांश को पढ़ने पढ़ना रहता है, आप पढ़ लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे आपको गद्यांश दिखा देते हैं, इस गद्यांश को आप देख के इसको तैयार कर लीजिएगा। इसे देखिए प्रश्न आपके कैसे पूछे गए हैं। गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम बताना है, या गद्यांश किसके द्वारा लिखा गया है, इस पाठ का नाम क्या है, इसको बताना रहता है। फिर रेखांकित अंश की आपको व्याख्या करना है, यानी रेखांकित अंश की व्याख्या का मतलब जो अंडरलाइन यहाँ पे ये किया गया इसी का आपको अपने शब्दों में व्याख्या करना रहता है। साथ में क्या है कि प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन था, उसमें पढ़ेंगे तो प्रश्न में आपको मिल जाएगा कि प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन थे। ठीक है, इस प्रश्न को आप तैयार कर लीजिएगा। देखिए अगला गद्यांश बता देते हैं, चाहे उस गद्यांश को तैयार कीजिएगा चाहे इस गद्यांश को तैयार कर लीजिएगा। देखिए इस गद्यांश को भी आप देख लीजिए, यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ लीजिएगा, यहाँ पढ़ के बताने लगेंगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। ठीक है, तो आपको बोरिंग टाइप भी लगने लगेगा। तो आप यहाँ से लेके यहाँ तक इस गद्यांश को देख लीजिएगा। देखिए देखने के बाद आपको क्या करना है, इससे भी संबंधित आपसे प्रश्न पूछता है कि पाठ का नाम और लेखक का नाम लिखना रहता है। इस पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको पता करना है कि किस पाठ से लिया गया है और इसके लेखक कौन है। साथ में रेखांकित अंश की व्याख्या करना है और इसके साथ एक प्रश्न और पूछता है कि दूर के ढोल सुहाने होते हैं, तात्पर्य स्पष्ट करना है, इसके बारे में आप क्या जानते हैं। तो दूर के ढोल जो सुहाने होते हैं कैसे होते हैं, इसके बारे में इस वाक्य को जब इस गद्यांश को पढ़ेंगे तो आपको इस पर इसमें में मिल ही जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं। देखिए आपसे अगला नंबर का प्रश्न किस प्रकार से पूछेगा, आपसे पद्यांश पूछता है। जैसे यहाँ पे देखिए आपका इस तरह पद्यांश देगा, यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा। पढ़ने के बाद आपको देखिए इससे भी संबंधित कैसे प्रश्न पूछता है, ये भी आपका छः नंबर का प्रश्न रहता है। ठीक है, अब देखिए इसको जब आप पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद इससे क्या पूछेगा, आपका संदर्भ पूछ लेगा और रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहेगा। फिर इसके बाद यहाँ पे दिया बार बार बंदो ती पाई पंक्ति में कौन सा अलंकार है। ठीक है, तो इसको पद्यांश को पढ़ना है, पढ़ने के बाद संदर्भ लिखिए, लिखने के बाद रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए और इस प्रश्न का आंसर दीजिए। टोटल छः नंबर का आपका प्रश्न रहेगा। ठीक है, अगला देखिए, यदि आपको ऊपर वाला आ रहा तो ठीक है, नहीं तो यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन अथवा में करके दिया है। यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ से लेके यहाँ तक ध्यान से पढ़ना है। ठीक है, पढ़ने के बाद इससे भी संबंधित आपसे क्या पूछता है, इससे भी संबंधित आपसे पद्यांश का संदर्भ लिखने के लिए कहता है कि ये आपका इसका संदर्भ लिखिए। इसके साथ में देखिए इससे संबंधित कैसे प्रश्न आपसे पूछता है। फिर इसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। साथ में नदी किसका प्रतीक बताएगा, जब आप उसको पढ़ेंगे पद्यांश को तो उसमें आप नदी का तात्पर्य निकाल लेंगे। ठीक है, ध्यान से पढ़ेंगे तो निकाल लेंगे। अगला देखिए, अगला आपका प्रश्न किस प्रकार से आने वाला है। अब आपको संस्कृत देगा, संस्कृत के पहले गद्यांश देंगे जिसका संदर्भ लिखना रहेगा और साथ में हिंदी में अनुवाद करना रहेगा। आपको क्या करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको देखिए पूरा दिया कहाँ तक है, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक दिया है। यहाँ पे क्या करना है कि इसका संदर्भ आपको लिखना है कि किस पार्ट से लिया गया है। फिर इसके साथ में इसका जो संस्कृत में लिखा है इसे हिंदी में आपको अनुवाद अपने शब्दों में करना रहता है। समझ में आ गया ना? ये पूरे आप देख लीजिए, पूरे संस्कृत में जो गद्यांश दिया है इसका पूरा आप देख के तैयार कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए, आपका अगला प्रश्न कैसे आता है। देखिए दिए गए संस्कृत पद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना, टोटल पाँच नंबर का रहता है ये। आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपसे संबंधित पद्यांश, दो संस्कृत में पद्यांश देगा, आपको क्या करना रहेगा, इसका भी संदर्भ लिखना रहता है और साथ में हिंदी में अनुवाद करना रहता है। जैसे देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक क्या दिया है, आपका पद्यांश दिया है, इसको पढ़िए और इसके पार्ट, इसका संदर्भ लिखिए और हिंदी में अनुवाद कीजिए। साथ में देखिए आप इस प्रश्न को कर सकते हैं, अथवा में दिया है, इस प्रश्न को देख लीजिए, इस प्रश्न को भी आप तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए अगला नंबर का सवाल है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर केवल एक प्रश्न का ही उत्तर देना रहता है। देखिए जैसे क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, इस तरह करके बहुत सारे प्रश्न रहते हैं, आपको सारे प्रश्न करना नहीं रहता है। आपको देखिए इस प्रकार से जब देगा, जैसे मुक्ति दूत दे दिया है, मुक्ति दूत यहाँ पे दिया है, तो आपके स्कूल में जो मुक्ति दूत पढ़ाया जाता है उस मुक्ति दूत को क्या करना है, आपको यहाँ पे तैयार कर लेना है और आपको बोर्ड के एग्जाम में इसी तरह लिखना रहता है, ठीक है। देखिए इसमें भी जैसे क वाला प्रश्न, इसमें दो प्रश्न दिए, इन दोनों प्रश्नों में से भी एक प्रश्न करना रहता है, दोनों नहीं करना, इन दोनों में से ही एक ही करना रहता है। और इसके अलावा देखिए आपके जो नीचे सारे प्रश्न हैं, ये जितने भी प्रश्न हैं, इन सभी प्रश्नों को आपको छोड़ देना है। तो आप अपने स्कूल में जब जाते होंगे तो आपको पता होगा कि आपके स्कूल में कौन सा खंड काव्य पढ़ाया जाता है, उसी खंड काव्य को केवल तैयार कर लीजिएगा और आपको और जो शेष जो खंड काव्य है इन सभी खंड काव्य को बोर्ड के एग्जाम में छोड़ देना रहता है, ठीक है। देखिए आपसे अगला नंबर का प्रश्न कैसे आता है, किसी एक लेखक का जीवन परिचय लिखना रहेगा, टोटल पाँच नंबर का रहता है। अब देखिए जीवन परिचय, पदुमलाल पन्ना, पुन्नालाल बख्शी, रामधारी सिंह दिनकर और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय लिखना है। आप सभी को अभी तक तो जीवन परिचय याद हो गया होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका कि एक कवि का जीवन परिचय, अभी लेखक का जीवन परिचय था, अब कवि का जीवन परिचय ये भी पाँच नंबर का रहता है। जैसे यहाँ पे देखिए मैथिली शरण गुप्त हुआ, रसखान हुआ, महादेवी वर्मा, अशोक वाजपेयी, इन चारों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना है, ठीक है। कदम जीवन परिचय तैयार कर लीजिए जिससे आपका हिंदी का पेपर बहुत अच्छा जाए। अब देखिए इसके अलावा क्या है कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखना है जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, तो आपको एक श्लोक भी याद कर लीजिएगा, ये दो नंबर का रहता है। साथ में देखिए आपको क्या करना है कि वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त करने पर अपने चचेरे भाई को बधाई देते हुए पत्र लिखना रहता है, तो आप पत्र को भी जरूर तैयार कर लीजिएगा। ये बोर्ड के एग्जाम में अदम आता है, ये टोटल चार नंबर का रहेगा। अथवा में देखिए क्या करना है आपको तैयार, अपनी गली मोहल्ले के नालियों की समुचित सफाई के लिए नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारी को पत्र लिखना रहता है, तो आप इसको तो दोनों प्रश्न में से एक प्रश्न का ही उत्तर आपको देना रहता है, दोनों में से एक को तैयार जरूर कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए आपसे, अगला प्रश्न किस प्रकार से पूछा जाएगा, यहाँ पे देखिए आपसे संस्कृत से संबंधित आपसे प्रश्न का उत्तर पूछा जाता है, कि दो प्रश्नों का ही उत्तर देना है। जैसे देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच पूछा है, इन पांचों में से किसी दो का ही उत्तर आपको बोर्ड के एग्जाम में दे, देना है। ये सभी प्रश्नों को देख लीजिए, सभी प्रश्नों को आप तैयार जरूर कर लीजिए। इन सभी में से केवल दो का ही उत्तर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना है। देख सकते हैं किस प्रकार से प्रश्न छोटे-छोटे पूछे गए हैं। यही आपको जो उत्तर भी देना है तो संस्कृत में ही देना है, ये भी ध्यान दीजिएगा। ऐसा ना हो कि ये पूछा है संस्कृत में, आप हिंदी में दे दीजिएगा। तो इसका आंसर कैसे देना है आपको, संस्कृत में ही देना रहता है। देखिए आपका लास्ट क्वेश्चन जो है, आपसे एक विषय पर निबंध लिखने के लिए देता है। जैसे ये आपके सामने पांच निबंध, पांच टॉपिक है, जैसे एक दो तीन चार पाँच, एक और देख सकते हैं यहाँ पे देखिए आपका पांच टॉपिक है। इन पांचों टॉपिकों में से किसी एक पर ही आपको क्या करना है, निबंध लिखना रहता है। जैसे किसी यात्रा का वर्णन कर दीजिए अपने शब्दों में, नई शिक्षा नीति पर आप निबंध लिखिए, या इंटरनेट पर लिख दीजिए, या आत्मनिर्भर भारत पर लिखिए, या पुस्तकालय से आपको क्या-क्या लाभ है इस पर आपको क्या करना रहता है, निबंध लिखना रहता है। तो ये था आपका संपूर्ण पेपर। जितने भी प्रश्नों को बताएं सभी प्रश्नों को आप एकदम तैयार कर लीजिए, ठीक है। सभी प्रश्नों को जितना भी पेपर कराया जा रहा है सभी प्रश्नों को केवल आप तैयार कर लेंगे ना, जितना पेपर कराएंगे अभी तक। अभी तक ये बोर्ड का एग्जाम आपका फरवरी में होगा, फरवरी तक आपको बहुत सारे पेपर कराएंगे। ये सभी पेपरों को आप तैयार कर लेंगे, लेंगे ना तो आपके कहीं भी 95% मार्क नहीं गया है, ठीक है। तो जितना भी प्रश्न बताया जा रहा है एकदम एक प्रकार के वायरल प्रश्न हैं आपके, ठीक है। तो आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।